नेता जी आजिरो नेता जी आजिरो कारिकम में HW24 News मध्यप्रदेश के सभी दर्शकों का हम स्वागत करते हैं मध्यप्रदेश में एक बार फिर से चुनावी बयार बहना शुरू हो गई है आज नेता जी आजिरो कारिकम में हमने इनी राजिनेतिक जो जोड तोड़े उसको लेकर चर्शा करने के लिए भाजपा के पूर्व जिला महामंत्री और वर्तमान सांसत प्रतिनी दी जैप्रकाश पटेल को जैप्रकाश जी आपका स्वागत है बहुत बहुत धन्यवाद SW24 न्यूट चैनल के सभी दर्सवकों को मेरा बहुत बहुत नमस्कार जैजी मध्यप्रदेश में कमलनास सरकार को कुछ राजनेतिक दाउपेश के बाद हटा करके शिवराज सिंह सत्ता पे काविज हुए थे लेकिन अब पांच साल पूरे होने के बाद चुनाओ का समय आ गया है अपनी सत्ता को बचाय रखने के लिए भाजपा क्या रणनीती अपनाने जा रही है हम निरंतर विकास के मुद्दो पर चुनाओ लड़ते आए हैं वर्तमान में भी हम इस प्रकार से ही मतलब हमारी जो चुनाओ योजना है उसको हम निरंतर प्रक्रियाग मिला रहे हैं और हम निश्चित ही विकास के मुद्दो पर ही चुनाओ लड़ेंगे देखे करनाटक में भी भाज़पा ने विकास की ही बात की थी लेकिन उस पे ब्रश्टाचार हावी रहा और जो 40% की सरकार एक नाम दिया था कांग्रेस ने ब्रश्टाचार को ले करके लोगों ने उस चीज को मानने करा और महां पर भाज़पा की एक तरसे में करारी हार ही कही जाएगी हार हुई मध्यप्रदेश में भी व्यापम और कई इसे घोटाले रहे जिनमें सीधे सीधे सत्ता से जुड़े लोगों का नाम आया कुछ लोगों को मंत्री पर छोड़ना भी पड़ा तो क्या इसी सित्य में आप यह नहीं मानते कि ब्रश्टाचार जो है शिवरा सरकार पर हवी रहेगा मध्यप्रदेश में भी ब्रश्टाचार की जहां तक बात है ब्रश्टाचार जहां जहां भी हुआ है और ब्रश्टाचार पर जिन विपक्षी पार्टियों ने मुद्देप को उठाया और जिन मुद्दों पर उठा कर उन्होंने जनता के बीच में वो गए हमने उसका जवाब दिया और हमने उस पर कारवाई की निश्चीती में मालता हूँ कि कहीं न कहीं अम्रश्टाचार ओजागर हुए तो हमने उन पर अनुसनात्र कारवाई की है और हम उस पर कारवाई लगातार करते रहते हैं हमारी लगातार कोशिस यह रहती है कि हम एक स्वच्छ सासन और सुचारू रूप से सभी योजनाओं का संचालन करें लेकिन कहीं न कहीं यदि इस प्रकार की सिकायती आती है तो हम उस पर कड़ा निर्णे लेते हैं और हमने लिया है जे प्रकार जी विकास की बात करती है भारती जनता पार्टी मध्य प्रदेश में हलाकी कई ऐसे काम हुए हैं जिनको अभूत पूरू विकास से जोड़ा जा सकता है लेकिन चुनाओं में जो वादे भाजपा लेकर के आई है एक हजार रुपे लाडली बेहना इसी प्रकार से जो भी आम जनता को आर्थिक फायदे देने को लेकर के आई उस पर कांग्रेस ने नया दाव चल दिया है आपने कहा है कि कुछ क्राइटेरियास बना है आपने कि फोर मिलर नहीं होना पांच एकड़ जमीन नहीं होना उन्हीं महिलाओं को लाडली बेहना का लाब दिया जाएगा लेकिन कमलनाद ने 1500 रुपे एक हजार के बनीशबत पंधरा सु रुपे उसको बढ़ाते वैं कर दिया है और वो सभी महिलाओं का जो आठरा साल से उपर क कि उनको लाब देने सिलेंडर उन्हों ने जो आज ग्यारा सो साड़े ग्यारा सो रुपे का मिल रहा है वो पांच सो रुपे में सभी को देने की गोशना कर दी इस इस्तिति में आपको यह नहीं लगता कि कमलनात के दाओ भाजपा पर भारी पढ़ जाएगा विधान नरेंद मोदी जी और हमारे यसस्वी मुख्यमंतरी आधरनी सिवराज जी ने पूर्वा में भी जो योजनाय लागू की है जो योजनाय संचालित की है उनको इमानदारी से हमने नीचे तक पहुँचा है आपने देखा होगा प्रधानमंतरी आवास योजना आज प्रधान गाउं में और नगर की छोटी सी छोटी बस्तियों में भी आज प्रधानमंतरी आवास योजना के मकान निमनत वर्ग के लोगों को मिले हैं और वास्तविक लोगों को मिले हैं जिन लोगों के घर की छट अपक्ती थी उनका जीवन ही आपन नहीं हो पाता था और उनका ऐसे ही यह सिलेंडर देने की आज बात कर रहे हैं 500 रुपे में हम सिलेंडर देंगे हमने तो हमारी यसवसी प्रदान मंतरी ने उज्जोला योजना की तहट कई माताओं की आखें धुएं से खत्म हो जाती थी और सुबह का समय उसका जो है धुएं में भोजन बनाने में इतन समय और इतनी उसकी उर्जा खत्म हो जाती थी कि वो दीन भर काम करने लायक नहीं होती थी हमारी इसवसी प्रदान मंतरी ने उनकी चिंता करते हुए आज प्रतेक गरीब के घर तक लकडी का जुला और कंडे से चुला जलाया जाता था वहाँ पर उज्जोला योजना के त मुचे और जिससे जंगल कटाई भी बची और धुए से मुक्त भी हुए प्रकाश जी जो आवाश योजना प्रदान मंतरी आप बता रहे हैं उस निसंद आएक अच्छी योजना थी और उसका जो मूर्त रूप है वो ग्रामीन शेत्रों तक में देखा जा रहा है लेकिन जैसे आपने उज्वला योजना कहा या अपने सभी के जो खाते खुले उन में जो लाब मिलना चाहिए था जैसे उज्वला में तीन गेस के सिलेंडर दिये लेकिन आज कमलाज जी बोलना हर मेने एक सिलेंडर देंगे जो खाते खुलवाए थे जीरो बेलेंस के उन पर जो योजनाए लागूतों की लेकिन उनकी सही डंग से उनका संचालन हो पा रहा है नहीं क्रियानवन हो रहा है नहीं इस और उनका ध्यान नहीं रहा है यह बाते मैं नहीं मानता कि इसमें कुछ गड़बड़ी हुई है निस्चित रूप से जिनको आवशक्ता थी उन तक सिलेंडर पहुँचे उन तक आवासियोजनाई भी पहुँचिये जहां तक प्रस्न है कि उन तक उनको ठीक से लाब नहीं मिलना बतलब गरीब क्यों लाब नहीं मिलना यह तो अब यह जूटी सरकार जो थी कांगरेस के 18 माह की और 18 माह की जूटी सरकार क्यों बदली उनके विधायकों ने क्यों बदली क्योंकि उनके विधायक अंदर के अंदर कहिन के घूट रहे थे उनके काम नहीं हो पा रहे थे 18 महा जो मद्यप्रदश सरकार का गया कांग्रेस की सरकार गया वो कहिन के तबादला उद्योग बनके रह गया था वहाँ पर एक विदहायक ओमंग सिंगार करके थे उन्होंने उनके ही पूरो मुख्यमंत्री दिगवेजे सिंग पर आरोप लगाया था कि उन्होंने बोपाल में एक दफ्तर खुल रखा है जहां से सिर्फ और सिर्फ तबादले किये जाते हैं तो इस प्रकार से कहीं न कहीं मतलब जो अठारा महां उनकी जो सरकार गई उस समय वो जनता के बीच नहीं जाते हुए सिर्फ और सिर्फ तबादलों के उद्योग और उसी धंदे में लगे रहें जैजी देखिए राजनीतिक आरोप प्रत्यारूप और सभी राजनीतिक दलों में चलना है जैसे अभी आपके दीपक जोशी जो पूरु मंत्री रहें वो उन्होंने सरकार पे जो सीनियर्स लीडर है उनकी अभेलना उनके अंदेखे का आरोप लगा के उन्होंने कांग्र लाल में कांग्रेसी विधायक तो इन वापस छे सीटों को लेने के लिए भाजपा इस बार कौन सीरेंट निती अपनाएगी देखिए यह से सीटें उसको वापस मिल पाएगी देखिए 2018 में भी खरगोंजिले में एक रहूल गांदी की सभाव ही थी और उस सभाव में उन् रुपे तक का करजा माप कर दी यदि और एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस तक की गिंती गिनाई थी और गिंती गिना के दस गिंती के बाद दस दिन दस दिन बाद यदि करजा माप नहीं होगा तो हम कमलनात को मुख्यमंत्री पस से हटा देंगे लेकिन ऐसा और इसलिए ये जूट की सरकार बदली गई उनके मंतरियों ने उनकी विरोध में आकर भाज़पा की सदस्यता ग्रहन की और कहीं न कहीं वहां से मुक्त हुए और हम सरकार में वाफसी की तो मैं ये मानता हूँ कि इस प्रकार से इनका जो जूट था वह जूट इनका नहीं चलने वाला है इस बार भी ये जूटी गोसनाई लेकर आ गए है हम पंद्रास रुपए देंगे पांस रुपए में सिलेंडर देंगे तो ये इनका जूट अब चलने वाला नहीं है हम निस्चित रूप से 2023 के चुनाव में हम यहां पर एक अच्छे आकड़े के साथ बहुमत की सरकार बनाएंगे लेकिन कई विधान सभा सीटों को लेकर भाजपा में अंतर कलर सी देखी जा रही है हलाकि अभी तक इस पस्ट नहीं हो पाई है मतलब उभर के सामने नहीं आ पाई है लेकिन जिसे इसे टिकेट पाने की दोड़ बढ़ेगी वैसे वैसे यह चीजें उभर के सामने आएगी और हर बार राजनेतिक दलों में यह जो टिकेट की दोड़ है यह सामने आती है खरगोन विधान सभा सीट को लेके भी काफी उभाफ हो कि इस्तिती बनी है संगठन और सत्ता का समन्जस से बन नहीं पा रहा है यह खबरे हैं इस इस्तिती में आप किसे सोचते कि भाज़पा छे सीटों को फिर से अपने पाले में ला पाईगी रूप से हम संगठनी ही रूप से मजबूत हैं और हम पिछली बार भी हमने संगठन के रूप में हमने समने एक जूटता के साथ चुनाव लड़ा था और इस बार भी हमारी तैयर के हम एक region 3 से चुनाव लडेंगे जहां तक टिकीट मिलने की बात रहती है .. तब तक प्रतेग वेक्ति को अधिकार हैं, प्रतेग कारेकरता को अधिकार हैं, कारेकरता आधारित पार्टी हैं, और कारेकरता आधारित पार्टी होने के नाते हमरी यह कोई छत्रपों का राज नहीं होता है, तो हम कारे करते हैं, तो कारे करते हैं, तो इस दोरान हमारी सब की महत्वा का अंच्छा है रहती है कि हम कईने कई टिकेट के लिए प्रयास करते हैं उसी का पैड़नाम है कि हम कईने कई टिकेट की मांगा अपने अपने इसाफ से करते हैं लेकिन पार्टी जिस दिन टिकेट तै कर देती उस दिन हम कमल का फूल लेके ही जनता के बीच जाते हैं और कमल का फूल ही हमारा निसान लेता है लेकिन ये सुनने में आ रहा है कि पार्टी ने से सब्तर वर्सिस के आयू से उपर के जो आपके नेता हैं उनको मार्ग दर्शन मंडल में लेने का एक नेड़ने लिया था लेकिन कुछ जगों पर इस सब्सक्राइब से लिया जा रहा है इस इस्तिति में इस बार क्या युवाओं को नेत्रों तो मिलेगा या सीने डीडर्स कोई पार्टी प्रोचसान बढ़ावा देगी भारती जनता पार्टी का इतियास राह है कि कार्य करने वाले का उसर दिया जाता है और आपने भी देखा है कि भारती जनता पार्टी में छत्रपों का राज नहीं होता यहाँ पर छोटे स्चोटे कारे करता को भी पार्टी टिकिट देती है और उसे सम्मानिय पत पर बिठाती है तो निश्ची तरुप से मेरा यह मनना है कि यहाँ पर युवा वाली जो बात है तो पार्टी ने अभी जो नवाचार किया है उसमें युवा वर्ग को बहुत अवसर दिये हैं युवा वर्ग को संगठन में आउसर दिये हैं और निस्चित ही मतलब सरकार में भी उनको महत्व मिलता जा रहा है और भारत वेसे कहा जाता है कि युवाओं का दे से तो निस्चित रुप से युवाओं को महत्व देना भी चाहिए और साथ ही हमारे बुजुर्ग भी लोगों का भी लाव उठाना चाहिए इस प्रकार से हमारी मान्यता है तो कहीं ऐसे वो उपस्तित होते हैं कि वहाँ पर यदि हमारे को अनुभव के आउशक्ता होती है तो कहीं न कहीं व्रद्ध लोगों को या बुजुर्ग लोगों को भी हमें आउसर देना पड़ता है जय प्रकार जी आने वाले विधान समय में भाजपा किन रणनीतियों को लेकर के आगे बढ़ेगी और मध्य प्रदेश का सबसे चर्चित जो राजनेतिक शेत्रे पस्चिम निमार खरगोंजिला उसी में आता है इस समय पूरी 6 सीटें कांग्रेस के पास है लेकिन एक व किन रणीतियों को अपना करके इन 6 सीटों को अपने पक्ष में लाती है क्योंकि इस बार शिवराज सिंग के सामने करना तक जीत के बाद एक बहुत बड़ा एक रुकावट खड़ी हुई है कि उन्हें एक बार फिर से वापस सत्ता में वापसी करना है और वो किस प्रकार स करेंगे ब्रेक के बाद इन विश्यों पर हम चर्चा करेंगे सांसत प्रतिनिती जैप्रकाश पटेल से तब तक आप कहीं जाईएगा नहीं देखते रहिए एस डब्ली ट्विटी फोर न्यूज मध्यप्रदेश ब्रेक के बाद आप सभी दर्शकों को एक बार फिर से स्वागत है नेता जी हाजी रो कारिकम में हम चर्चा कर रहे हैं मध्यप्रदेश के आगामी विदान सवाज चुनाओं को लेकर खरगोन जिले में कांग्रेस और भाजपा और अन्य राजनितिक दलों की क्या इस्तिती होगी इस समय हमारे साथ चर्चा के लिए जो मौजूद है भाजपा के पूर्व जिला महामंत्री एवं वरतमान सांसत प्रतिनिती जैप्रकाश पटेल जी जैप्रकाश जी आपका राजनितिक जीवन जो छातर जीवन से आप राजनिति से जुड़े रहे हैं और पाटिदार समुदार से आते हैं आपका एक तरह से पाटिदार समुदार का वर्चस हो है खरगोन विधान साबाई ने खरगोन जिले में एक बड़ी भूमी का निभ प्रयास कर रहे हैं टिकेट लेने का अगर उनको टिकेट नहीं मिलता है तो उसका कितना असर पड़ सकता है इंसीटों पर क्योंकि कहां यह जा रहा है कि अगर पार्टिदार समुदाय पीछे अटता है तो भाजपाय के लिए बहुत बड़ी शत्य होगी निश्चित रुप से एक पार्टिदार समाज बड़ा समाज है और पार्टिदार समाज राष्टवादी विचारों के साथ अपना मत देता है और राष्टवादी विचारों से उत्परोथ है तो मेरा यह मानना है कि भाजपा को निश्चित ही भारती जंता पार्टी को पार् भारती जनता पार्टी यदि आउसर नहीं देगी तो कोई खामियाज़ा भुगतना पड़ेगा इस प्रकार का कोई समाज के द्वारे इंटेक्शन नहीं है और ना हमारे समाज में इस प्रकार की कोई भावना है हमारी समाज सदेव से राष्टवादी विचारों के साथ रही है और अभी भी काइम रहेगी जैप्रकार जी खरगोन जिले की मांग रही है लंबे समय से मेडिकल कॉलेज, एगरिकल्चर कॉलेज, क्रशी बहुल शेतरे, किसान परिवार रहते हैं तो यह दो दो चीजों को लेकर भाजपा की और से अभी तक संगठन और सत्ता की और से सिर्फ बयान दिये जाते रहें लेकिन आज तक कोई गोश्मा नहीं हो पाई है अनिल जी यह तो है कि प्रयास तो काफी किये है पिछले जो सरकारे हमारी थी जब-जब हमारे प्रतिनीदित्व करता थे उन्होंने समय समय पर मांग रखी भी है और अभी वर्तमान में यहाँ पर जो एक लाक अलेज है वो अभी बनकर तयार हो गया है और वहाँ पर कक्छाय संचालित हो गई है साथ ही मेडिकल कालेज के लिए जिस प्रकार की राजिनीति यहां हुई थी और 18 माह की जो कांग्रेस सरकार के दोरान उस मेडिकल कालेज को जिलाच की साले खरगोन होते हुए भी महस्वर में उस समय की ततकालिन स्वास्तमंत्री द्वारा वहाँ पर उन्होंने आवंटित करा लिया था तो यह एक राजनीतिक रूप से जो उन्होंने पक्षपात वाला काम किया उसके कारण कहीं न कहीं उस में बाधा उत्पन हुई और उस बाधा को अभी खत्म कर दिया गया है और हमारे यससी मुक्यमंत्री खरगोन के मेदान में मेला मेदान पर आभी आये थे और उन्होंने वहाँ से गोसना की है मेडिकल कालेज खरगोन में ही बनेगा यह बहुत बड़ी सोगा थे हमारे खरगोन जिले के लिए टेमला रोड पर उसके लिए जगह का चैन कर लिया गया है प्रस्ताव भौपाल भेज दिया गया है निश्ची थी मैं मानता हूं कि बहुत जल्दा शिकरती आकर और निर्मान कारी प्रागों जैजी इस्थानी इस्तर पर हम जो कह रहे हैं एक तर से मैंने बता आपको कि किसान बहुल शेतर है मजदूर वर्ग है तो इसलिए अगर यहां पर एग्रिकल्टर कालेज या मेडि अगली आ रही है तो इसके लिए आप सत्ता से क्या बात करेंगे और यह 2023 के चुनाओ के पहले यह घोशना होंगी या इनको अधर में टांग दिया जाएगा अगली सत्ता आने के आने तक चुनाओ के बाद नहीं है खरगों जिले के द्वारा प्रस्तावीत मांगों में हमन उस बात को प्रात्मिक्ता से भौपाल में रखेंगे और हम कहीं न कई कोसिस करेंगे कि 2023 के चुनाओं के पहले पहले इसकी गोशना करवा कर हम उसका भूमी पुजन करवाएंगे जैप्रकाश जी सांसत गजेन सिंग पटेल उनके आने के बाद अभी तक यहां पर खरगों जिले कोई काई प्रतिनिद्र कहलाता था खरगों जिले में वो आते थे और चले आते थे लेकिन सांसत गजेन सिंग पटेल के आने के बाद भाजपा के जो सांसत हैं वो खरगों और बढ़वानी जिले को बराबर समय दे रहा है और आपको उन्होंने न्यूप्त किया हुआ लेकिन भाजपा इसी पक्षमें की खरगों में बने इस समय जो स्वास्त सेवा हैं जिलाची किस्षाला में वह काफी बेड़ कम है कुछ स्वास्त सेवा जैसे अभी आपने आक्सीजन का बताएं का प्रोडक्शन चुरू हो गया इसी कुछ योजना है जिनसे ग्राम सेवाई ग्रामिन शेत्रों तक नहीं पहुंची तो इसके लिए भाजपा कुछ नया करने जा रही है क्योंकि अभी तक मैंने बताया आपको कि बातें बहुत हुई लेकिन काम कम हुआ लोगपरिय सांसद गजैन सिंग पटेल हमेशा से प्रयास रत रहते हैं कि खरगोन जिल्यों को स्वास्त की बहतर सुईधाय मिले उसके लिए उनके निरंतर प्रयास रहते हैं कोवीट के दोरान हमने देखा कि आक्षिजन सिलेंडर के लिए बहुत मारा मारी हुई कई लोगों की जान चली गई आक्षिजन सिलेंडर के कारण हमारे लोकपरी संसद मोहदय द्वारा प्रयास करके उनके प्रयासों से यहाँ पर आज दो आक्सिजन के प्लांट है और उन प्लांटों से अब हमें सिलेंडर के आउशक्ता नहीं पड़ती उसकी डाइरेक्ट पाइपलाइन की गई है और उसके माद्यम से हम अब आक्सिजन के छेतर में आत्म निर्भर हो चुके हैं साथ ही जिलाची की साले में ब्लड सेप्रेशन मसीन लगाई गई जिसका भी हम लाब ले रहे हैं और पुरे जिले को उसका लाब मिल रहा है कहीं न कहीं ब्लड की बाटल एक ही वेक्टी को एक लगती थी अब हम ब्लड सेप्रेशन करके उसमें से अनेक लोगों को ब्लड दे सकते हैं जो जिस चीट के आउशक्ता थी वो उसको मिलती है साथ ही नया मेटरनेटी बना उसके अलावा हमारा ट्रामा सेंटर नया बना और भी अनेक चीजे जनसयोग से भी हमने कहीं वहाँ पर काम किये हैं हमने जनसयोग से कीचन को दुरस्त किया कीचन में हमने आटा की मसीन लगवाई वो भी जनसयोग से की गई तो इस प्रकार से हमने जिलाची किसा लएके लिए बहुत किया है और साथ ही पूरे जिले को उसको लाब मिल रहा है और हम आगामी समय में भी हमारा जो जिलाची किसा लए उसको तीन सो वेड़ेड से 500 वेड़ेड की छमता वाला बना रहे है सौवेडेट का भी बन चुका है सौवेडेट का प्रस्तावीत है इस प्रकार से हम उसमें एक नई सुईधाय सुरू करेंगे और निश्ची थी आज हम जब जाते हैं और जो भीड नजर आती है वो भीड कहीं कहीं कम होगी और सभी को बेड उपलब दो हुए जैप्रकार जी मैं अंतिम सवाल आप से करना चाहूँगा कि विधान सभा चुनाओं में कांग्रेश जी रणनीती के साथ आगे बढ़ रही है और करना टक चुनाओं को वो बूस्टर डोस की तरह बता रहे हैं करता हूं उसको लेकर काफी उत्साब है इस उत्साब से और कांग्रेश की रणनीती से निपटने के लिए भाजपा किस और सबसे ज़्यादे ध्यान दे रही है हमारा ध्यान हमेसाद विकास आपने बताया है हमारा ध्यान सदेव से अंतियोदय करा है हम अंतीम बेक्ती तक लाप पहुचाने की कोशिस कर रहे है हम अंतीम बेक्ती तक पहुच रहे हैं हम अंतीम बेक्ती तक लाप पहुचाने के लिए हमारी जो योजना है उसको नीचे धरातल पर उतारते हुए हम कार्य कर रहे है हमने देखा होगा हमारे लगातार mission चल रहे हैं और उस mission के तहत हम बूत इस्तर तक हमारा management हमने शुरू कर चुके हैं और बूत मेनेजमेंट करके और बूत मेनेजमेंट के साथ ही वहाँ पर जो अंतीम से अंतीम वेक्ति जिसको योजनाओं का लाव नहीं मिला ऐसे लोगों को चिन्नीत करके हम उन तक योजनाओं को पहुचा रहे हैं तो हमारा जो कार्य है वही हमारी परिणाम देगा और निश्चित ही हम उन योजनाओं के माध्यम से ही जनता तक जाएंगे और विकास के मुद्दे पर हम फिर चुनाओ लड़ेंगे जै जी आप विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ेंगे कमलनात के नेतरतु में वो नए नए वादे और इरादे लेकर जनता के बीच जा रही लेकिन जैसे समय कम होते आएगा विदान सभा चुनाव की तितियों की दूरी कम होती आएगी वैसे वैसे पता चलेगा प्रदेश की इस्तिति क्या है आम जनता किस और सकारात्मत दृष्टी से देख रही है आज आप हमारे कारिकम में यहां आए आगे भी हम आपको चर्चा के लिए आमनतित करते रहेंगे आप आए इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपने मुझे आउसर दिया मेता जी आजी रो कर्या कर्या है